इस दीवाली खूब खाय मिठाई सब को देवधाई कि इस पर कार के लिड़ू बना है 25 पर कार के लिड़ू हमारे पास अब यानि स्पैसलियव देखो यह बनाया है हमने रोग ड्राइफुट लिड़ू बनाया ने आई इस दीवाली खूब खाए मिठाई सबको देवदाई नमस्कार कैथल ब्रेकिंग टीवी देख रहे हैं इस सम्या हम चीका रोड बाइपास पर मौझूद हैं और यदि बात करें तो यदि सहर में चर्चा होती है तो पप्पु हलवाई की होती है क्यों होती है क्योंकि यदि सुध देशीगी की मिठाई खाने हैं तो सहर वासी चीका रोड बाइपास पप्पु की दुकान पर आते हैं और मिठाई का स्वाद चकते हैं और तेहारों का सीजन है यदि आपने भी सुध देश की मिठाई की खृदारी करनी है रिस्तोदारे में देनी है यार दोस्त को उपहार में देनी है तो याद रखेगा चीका रोड बाइपास पपु हलवाई की दुकान पर आईएगा और सुध मिठाई ले जाईएगा बात करते हैं तो यदि 21 साल का विश्वास सहरवासियों के स साथ 21 साल का विश्वास सहरवासियों के साथ आप देख भी रहोगे हर परकार की सुध देशीगी की मिठाई यहां पर आपको मिलेगी यदि लड़ूं की बात करें तो हर परकार का लड़ू यहां पर आपको मिलेगा पपु हलवाई की दुकान पर पहुंचे हैं पपु भ कितने इकी साल हो गए इसको और समय बीटता गया विश्वास बढ़ता गया है हमारा स्लोगन है इस दिवाली पर क्या ग्रावकों के लिए कौन सी नहीं मिठाई आई है क्या क्या मिठाई अपनी दुकान असर सारी बनाते हैं जरा मतक्रीवन सारी होते हैं हमारे पास लड़ कितने प्रकार के लड़ू बनाते हैं हमसे कम सर पच्छीस प्रकार के लड़ू हमारे पास दिवाली के लिए स्पेसल बनाया है यह यह बात करें तो पपो हलवाई किस चीज से भेम है सर हमारा मिठाईयों में बड़ा अच्छा नाम ऐसा है कि अंदर सुदुता का प्रतीक ह हमारा नाम और लोग बड़े विश्वास से आते हैं हमारे पास भी मिठाई अगर खानी है तो अच्छी मिठाईया हमारी स्मोस बड़ा अच्छा है कश्मर का समोसा बनाते हैं सब्सक्राइब किसी आस पास भी नहीं है यानि पूरा सहर यदि पकोड़ा खाना है तो भी जाती रहती है मिठाईयां यदि गिफ्ट आइटम में बात करें तो अलग से क्या क्या गिफ्ट आइटम सर हम देखो यह देशीगी की मिठाई का यह पैक है जो बनाये हुआ है देना चाहते हैं गिफ्ट में तो पप्पू हल्वाई की दुकान पर जरूर आईएगा य हमारे पास अलग अलग ब्रैटियां सारी यदि किसी ने पचास लेने हो सो लेने हो क्योंकि कहीं बार प्रकार के ड्राइफ रूट के पैक बनाए है और अपने इंडिन भी है इसके अंदर जी बाइजी को और क्या-क्या मिलेगा अपने सर हम पतिस्ता बनाते हैं देश्टी आपने इसी करें इस लोग फरेंस को लेने के लिए हैं को अपने मठाई की बात करें तो की से मठाई हैं सारी बनाते हैं परफ़ीं को फी तो है उसको बहुत लोग आते हैं खाने के लिए इसको और बाके हमारे पास देशी की के अगलाब जामन मनाते हैं हमकर हम फुल साइज का होता है पूरा बड़ा पीस होता है मारा देशी के अगलाब जामन के दिए किफ्ट की बात करें त्यार किया है देखो आप कितना सुंदर ग के अगे यह कुछ मद्फ करते हैं कितना सुंदर गिफ्ट है आप भी देख सकते हों यह सारा इंपोर्टेट डॉला हुआ है इसके अंदर मिल्कुल इंपोर्टेड डालमेंट है किसमी से पीच है यह मैंसिकन बाइट से और यह मिक्स रूट कोटेड कितने परकार की लेकिन यहां संतुष्टी है शुद्ध है जब भी आनि कैथल की साइड चक्कर लगता है तो पुप्पुल वाई की दुकान को नहीं भून पाते हैं कि कई बार हम स्पैशल भी आते हैं यहां यहां हमने स्पैशल आना है अपने गाड़ी उठानी है और इसी के पास यह नहीं के हमारा चक्कर लगेगा तो हमने आना है हम यह हमारी सारी तीम है यह सरपंच जाब है यह भी स्रपंच है वह भी स्रपंच रामनगर बुणने का हम यहां से पैशल आते हैं क्योंकि यहां शुद्ध हैं और बड़िया है जी बाइस सब्सक्राइब करें तो नाम आता है और यहां की जो सुधता है लोगों को खींच लाती है दूर दूर से क्या कहने चाहिए आप कब से आ रहे हैं यहां तो बहुत साल होगी जब से दुकान है तब से अत्ते रहते हैं के बास साफ सुत्री दुकान है जी अच्छी दिवाली वे पास में है गिफ्ट लेने देने की बाद वेवक्ति है तो यहां से क्यों ऐसा विश्वास है यहां सही खेंच लाती है अब यहां पर देशीगी की सुध्ध देशीगी क्योंति देते हैं आपको आशी बात कॉल्टी की अब हम इतने दोर से ती किलो मेंटर के लागबग गाउं पड़ता है तो हम यहां आते जाते रहते हैं यहीं पर आके रुख यहीं कि बात करें तो यहीं से पैको यहां जी को लेते हम यह इसे लेते हैं पपू से लेते हैं